नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत जो पारंपरिक शिल्पकार और कारीगर है उनको जो गवर्नमेंट की तरह से 1 से 2 लाख तक का लोन दिया जाएगा, उसके जो आवेदन फॉर्म भरे जा रहे हैं वो आवेदन फॉर्म हम कैसे ऑनलाइन फिल करेंगे, इसमें हमें क्या दस्तावेज लगेंगे, संपूर्ण जानकारी हम आपको आगे वीडियो में विस्तारपूर्वक स्टेप बाय स्टेप देंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में जो पारंपरिक शिल्पकारों और कारीगरों को सहायता के लिए केंद्रीय योजना है, इसमें जो है दोस्तों आपको जो है 13,000 करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान 18 पारंपरिक व्यवसाय, जिसमें जो है कारपेंटर, नाव बनाने वाला, अस्त्र बनाने वाला, लोहार, ताला बनाने वाला, हथौड़ा टूलकिट निर्माता, सुनार, कुम्हार, मूर्तिकार, मोची, राजमिस्त्री, ये जो 18 शिल्पकार है इनका जो आवेदन भरे जा रहे हैं इनको जो है पहले चरण में 1 लाख रुपए और दूसरे चरण में 2 लाख का जो है ब्याज 5% ब्याज दर पर लोन प्राप्त होगा। और साथ में दोस्तों इसमें टूल किट और ये इसमें जो उपयोग होने वाले साधन है उसके बारे में भी जो है दोस्तों जानकारी दी जाएगी और आपको टूल किट भी उपलब्ध कराया जाएगा। तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के आवेदन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले हमें गूगल पर सर्च करना है पीएम विश्वकर्मा। जैसे आप pm Vishwakarma योजना सर्च करोगे तो जो सबसे पहली हमें लिंक दिख रही पीएम विश्वकर्मा, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो कुछ समय लेगा और कुछ इस तरीके से हम पीएम विश्वकर्मा के ऑफिशियल पोर्टल पर आ जाएंगे। ये वाले पोर्टल की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहां से आप डायरेक्ट आकर आप अपना आवेदन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यदि आप सीएससी संचालक है तभी आप इसमें आवेदन कर पाओगे, अन्यथा सीएससी के बिना इसमें आवेदन नहीं होगा। तो जो भी सीएससी ऑपरेटर या सीएससी संचालक है वही इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों हमें लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और सीएससी लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद में जो सेकंड ऑप्शन हमें दिख रहा है सीएससी रजिस्टर्ड आर्टिस्टमैन, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमें सीएससी का यूज़र आईडी और पासवर्ड बोला जा रहा है। तो यहाँ पर जो भी सीएससी का, जो भी सीएससी संचालक जो भी आपके पास ग्राहक आता है पीएम विश्वकर्मा का आवेदन करने के लिए, तो सीएससी संचालक अपना यूज़र आईडी पासवर्ड देकर इसको लॉगिन कर ले। जैसे आप ये जानकारी डालकर लॉगिन कर लोगे, उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखेगा रजिस्टर्ड now. तो यदि आपके परिवार में कोई एम्प्लॉय, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और यस को सिलेक्ट करोगे तो आप इसमें पात्रता नहीं रखते, इसमें आवेदन नहीं कर पाओगे। इसको आपको नो को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में यदि आपने कोई गवर्नमेंट लोन ले रखा है, कोई लोन फैसिलिटी आपके ऊपर है तो यस को सिलेक्ट करें, अन्यथा आपको नो को सिलेक्ट करना है। दोनों कंडीशन में आपको नो को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको सिंपल से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे साथ ही दोस्तों यदि आप यस को सिलेक्ट करोगे तो आप जो इसमें आवेदन के लिए पात्र नहीं रहोगे, इसलिए आपको नो को सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू को क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका आधार वेरिफिकेशन होगा, तो जो भी आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, लिंक है, वही वाला मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको देना है। उसके बाद में आधार नंबर देना है, कैप्चा कोड देना है, घोषणा पत्र पर क्लिक करना है, सिंपल से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखेगा। कभी कभी कुछ इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखता है। यदि आपको इस तरीके से डैशबोर्ड नहीं दिखे और डायरेक्ट OTP का ऑप्शन आए तो आपको डायरेक्ट OTP दे देना, और नहीं तो ये वाला ऑप्शन आए तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है, आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर देना है, कैप्चा कोड देना है और पुनः आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखेगा। दोस्तों कभी कभी वो वाला ऑप्शन दिखे तो उससे घबराने की आवश्यकता नहीं है, और कभी कभी आपका डायरेक्ट ये वाला ऑप्शन दिखेगा। तो जो भी आपके पास OTP आए वो OTP यहाँ पर आपको देना है और सिंपल से आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप जानकारी देकर कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको 4 स्टेप में फॉर्म फिल करना है। फर्स्ट में आपको personal information, credit support information, scheme benefit information और उसके बाद में डिक्लेरेशन, ये 4 स्टेप में आपको आवेदन फिल करना है। तो पर्सनल डिटेल में सबसे पहले दोस्तों आपका जो आवेदक का नाम है वो आपके आधार कार्ड के अनुसार आपका नाम ऑटोमेटिक ले लेगा। आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पर पिता का नाम ले लेगा और जन्म तिथि भी आपके आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पर आपको शो होगी। सुरक्षा के लिए हमने जानकारी हाइड कर दी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस का चयन करना है, मैरिड अनमेरिड जो भी है। जेंडर आपका जो है आधार कार्ड के साथ ऑटोमेटिक ले लेगा। उसके बाद में आपको कैटेगरी का चयन कर लेना, जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं। उसके बाद में यदि विकलांग है तो यस को सिलेक्ट करें, अन्यथा नो को सिलेक्ट करें। यदि यस को सिलेक्ट करते तो उसकी जानकारी दे, अन्यथा नो को सिलेक्ट करें। उसके बाद में यहाँ पर बिजनेस सेम स्टेट, यदि आपने जो बिजनेस कर रहे हो वो सेम स्टेट पे है तो यहाँ पर आपको यस कर लेना है। उसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद में are you doing business in same district, इसको भी यस को सिलेक्ट करना है। यदि आप सेम डिस्ट्रिक्ट और सेम स्टेट में अपना बिजनेस करते तो यस को सिलेक्ट करें, अन्यथा नो को सिलेक्ट करें। यदि आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते तो यस को सिलेक्ट करें, उसकी जानकारी दें, अन्यथा नो को सिलेक्ट करें। उसके बाद में कॉन्टैक्ट डिटेल में दोस्तों मोबाइल नंबर और आधार नंबर आपका ऑटोमेटिक ले लेगा। यहाँ पर आपको पैन नंबर ऑप्शनल है, यदि आप देना चाहे तो दे, अन्यथा इसको छोड़ दे। उसके बाद में दोस्तों मैं स्क्रॉल कर कर नीचे आना है। उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखेगा। तो यहाँ पर फैमिली डिटेल, यहाँ पर राशन कार्ड नंबर, तो दोस्तों ये जो आपके आधार कार्ड से जो भी आपकी समग्र आईडी या राशन कार्ड KYC है उसके अनुसार जो डाटा आपका ऑटोमेटिक उठा लेगा, वही नंबर ले लेगा। और यहाँ पर जो है उनके जो भी राशन कार्ड में फैमिली मेंबर है उनकी जानकारी यहाँ पर शो होगी। यदि आपकी फैमिली मेंबर की जानकारी यहाँ पर शो नहीं हो रही है तो यहाँ पर एड रो पर क्लिक कर कर आप अपनी जानकारी एक जितने भी सदस्य आपकी फैमिली में उनकी जानकारी यहाँ पर आप एक एक कर कर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में स्क्रॉल कर कर हमें नीचे आना है। उसके बाद में दोस्तों आपका जो भी एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर आधार के अनुसार एड्रेस पूरा यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। उसके बाद में करंट एड्रेस जो है आपका आधार के अनुसार है तो सेम एस आधार एड्रेस को क्लिक करना है और अदर एड्रेस यदि है तो अदर को सिलेक्ट कर कर जो भी एड्रेस है वो दे। उसके बाद में do you कम अंडर ग्राम पंचायत, यदि आप ग्राम पंचायत के निवासी यस को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में ब्लॉक का चयन करना है। उसके बाद में आपकी ग्राम पंचायत का चयन कर लेना है। ये हम आपको डेमो जानकारी दिखा रहे हैं, इसलिए दोस्तों आपका जो भी ब्लॉक और जो भी ग्राम पंचायत है उसका चयन कर ले। उसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोफेशनल ट्रेड नेम का बोला जाएगा। तो जो भी हमने आपको बताया था उसमें से आप जो भी काम करते, जो भी ट्रेड है, जिस ट्रेड में आप काम कर रहे हैं उसका यहाँ पर आपको चयन कर लेना है, जो भी आप पर लागू है। उसके बाद में सब कैटेगरी यदि लागू है तो वो यहाँ पर सिलेक्ट करें, अन्यथा छोड़ दे। उसके बाद में घोषणा पत्र पर क्लिक करना है और बिजनेस एड्रेस यदि आपका आधार के अनुसार सेम एड्रेस पर आपका जो बिजनेस है तो वो यहाँ पर सेम एज आधार को सिलेक्ट करें। और यदि अन्य स्थान पर आप बिजनेस कर रहे हैं तो जो भी एड्रेस है वो अदर को सिलेक्ट कर कर एड्रेस दे। उसके बाद में आपको सेव पर क्लिक करना है और सिंपल से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका सेविंग बैंक डिटेल आपको फिल करनी है। तो सबसे पहले जो भी आपका खाता जिस भी बैंक का है, तो जैसे आप बैंक का नेम पर क्लिक करोगे और यहाँ पर सर्च पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो भी बैंक में आपका खाता है वो बैंक का आपको नाम चयन कर लेना है। उसके बाद में जो भी बैंक का आपका IFSC code है वो IFSC code यहाँ पर आपको देना है। जैसे आप IFSC code दोगे और सिंपल से सर्च पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ब्रांच नाम खुलकर आएगा। उसके बाद में जो भी ब्रांच है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर यहाँ पर देना है, कंफर्म अकाउंट नंबर देना है, स्क्रॉल कर कर नीचे आना है। उसके बाद में दोस्तों do you want to credit support, आपको यदि लोन लेना है तो सबसे पहले आपको जो है दोस्तों 1 लाख का लोन मिलेगा 18 महीने के लिए। उसके बाद में 30 महीने के लिए आपको 2 लाख का लोन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको लोन की भी आवश्यकता है बिजनेस में, तो आपको यस को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में enter amount required up to RS 1 lakh, यानी कि फर्स्ट बार में आपको जो है दोस्तों कम से कम 50,000 और एक अधिक से अधिक 1 लाख तक का लोन मिल सकता है। तो आपको जितना भी लोन लेना है वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। आप चाहे तो 1 लाख पूरा टाइप कर सकते हैं और आप चाहे तो यहाँ पर जितना भी 90,000 50,000 जो भी है वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर select preference bank to take loan, तो जो आपने अकाउंट नंबर दिया था वही बैंक में आपको लोन लेना है, तो सेम एज सेविंग पर आपको क्लिक करना है। और यदि आप अन्य बैंक से लेना चाहते हैं तो इसको क्लिक करें, अदर खुलकर आएगा। उसके बाद में जिस भी बैंक से लोन लेना उसका चयन कर ले, और यदि उसी बैंक से लेना है तो सेम एज सेविंग को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में loan purpose you can select multiple if apply, यानी कि आप परचेज इक्विपमेंट खरीदने के लिए लोन ले रहे हो या वर्किंग कैपिटल के लिए या बिजनेस एक्सपेंस के लिए, तो आप मल्टीपल के लिए भी आवेदन कर सकते हो, मल्टीपल भी सिलेक्ट कर सकते हो और कोई एक भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में एग्जिटिंग लोन यदि आपके पास है तो उसकी जानकारी दे, अन्यथा इसको छोड़ देना। यदि आपने पहले लोन ले रखा है तो उसकी जानकारी दे, अन्यथा इसको छोड़ दे। उसके बाद में दोस्तों डिजिटल इंसेंटिव डिटेल, तो यहाँ पर यदि आप इनिशिएटिव डिटेल है तो यस को सिलेक्ट करें, उसकी जानकारी दे, अन्यथा इसको नो को सिलेक्ट करें। तो आपको इसको नो को सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद में सेव को क्लिक करना है और सिंपल से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप जानकारी डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करोगे उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर स्कीम बेनिफिशरी इंफॉर्मेशन खुलकर आएगा। तो यहाँ पर जो स्किल ट्रेनिंग के बारे में बताया गया है कि बेसिक 5D की आपकी स्किल ट्रेनिंग होगी और एडवांस में 15 दिन की। उसके बाद में आपको टूल किट मिलेगी जो कि 15,000 रुपये की टूल किट मिलेगी। उसके बाद में यहाँ पर मेकिंग सपोर्ट, तो यहाँ पर आपको जो है दोस्तों please select the marketing support question that apply to your business expense, you may select multiple field optional. यदि आपको जो है दोस्तों इसको मल्टीपल सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ पर मल्टीपल सिलेक्ट कर ले, या फिर आपको जो भी रिक्वायर्ड है उसको आप चयन कर ले और उसके बाद में आपको सेव पर क्लिक कर कर सिंपल से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका जो है डिक्लेरेशन खुलकर आएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल से I agree पर क्लिक करना है और सिंपल से फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने से पहले दोस्तों आपको ये जो जानकारी अच्छे से मिलाना है, अच्छे से रिमार्क करना है, अच्छे से वेरीफाई करना है, उसके बाद में ही आपको सबमिट करना है, अन्यथा आपका आवेदन रिजेक्ट हो जाएगा। यदि कोई गलती है तो उसको आप अभी सुधार ले और सुधारने के बाद में आपको फाइनल सबमिट करना है। तो हमने सारी जानकारी चेक कर ली, उसके बाद में हम जैसे फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली का मैसेज आएगा। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन नंबर प्राप्त होगा। ये एप्लीकेशन नंबर आप किसी कागज़ पर नोट कर ले या फिर इसको कॉपी कर कर सुरक्षित रख ले या इसकी प्रिंट निकाल ले और उसके बाद में आपको सिंपल से डन पर क्लिक करना है। जैसे आप डन पर क्लिक करोगे तो दोस्तों जैसे आप डन पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से जो आपका आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आपका एप्लीकेंट का नाम, एप्लीकेशन स्टेटस जो है रिसीव पेंडिंग बाय ग्राम पंचायत। तो दोस्तों आप जो है आपका आगे की जो प्रोसेस है आपके ग्राम पंचायत के जो भी सरपंच सचिव महोदय है उनके द्वारा इसका वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन होने के बाद में दोस्तों आपका जो है सर्टिफिकेट आपको प्राप्त होगा। यदि वहां से आपका रिजेक्ट होता है तो आपका आवेदन जो है रिजेक्ट में चला जाएगा। उस स्थिति में आपको जो है दोस्तों इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो आपकी ग्राम पंचायत के जो भी सचिव या सरपंच महोदय है उनके द्वारा दोस्तों आपका जो है ये पंजीयन का वेरिफिकेशन होगा, तो उसके लिए आपको अपने ग्राम पंचायत में संपर्क करना रहेगा। उसके बाद में यदि आप एप्लीकेशन में कोई संशोधन करना चाहते हैं तो ये क्लिक here का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर जाकर आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में स्क्रॉल कर कर हमें नीचे आना है। उसके बाद में दोस्तों पीएम विश्वकर्मा रजिस्ट्रेशन, सबसे पहला स्टेप आपका जो तो आधार केवाईसी कंप्लीट हो गया जो हमने आपको बताया था। उसके बाद में आवेदन भी रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो गया। अब जो है दोस्तों आपका जो भी सर्टिफिकेट है, यदि आप ग्राम पंचायत रूरल से आते हैं तो आपकी ग्राम पंचायत के जो भी सचिव सरपंच महोदय है उनके द्वारा इसका वेरिफिकेशन होगा। और यदि आप नगर ग्राम पंचायत यानी कि शहर से आते हैं तो जो भी अधिकारी इसके योजना के लिए अथॉरिटी रखता है वो अधिकारी इसका जो है सत्यापन करेगा और सत्यापन के बाद में आपका जो है दोस्तों इस योजना का आपको लाभ प्राप्त होगा। उसके बाद में डाउनलोड your application PDF पर क्लिक कर कर इस आवेदन फॉर्म की आप रसीद प्रिंट कर ले और ये प्रिंट कर कर अपने पास सुरक्षित रखें। तो दोस्तों प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में जो आवेदन फॉर्म भरे जा रहे हैं वो आवेदन फॉर्म आप इस तरीके से फिल कर सकते हैं और आवेदन फिल करने के बाद में जो रिसिप्ट आपको प्राप्त होगी सुरक्षित संभाल कर अपने पास रख लेनी है। और आवेदन फॉर्म की रसीद निकालने के बाद में आपको अपने नज़दीकी ग्राम पंचायत या जनपद पंचायत या जो भी आपकी नगर पालिका वहाँ पर संपर्क करना है, वहाँ पर दस्तावेज जमा करना है और उसके बाद में वहाँ से जब भी आपका आवेदन वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद में आपको इस योजना का लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना है। हम किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो हमें कमेंट्स करना, हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करना, शेयर करना, लाइक करना और हमें सपोर्ट करना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।